नए ब्लॉग के लिए सब कितना time period हम मान के चल सकते हैं कि यह rank करना शुरू कर देगा और उससे पैसे बनाने शुरू कर सकते हैं मुझे जो मैंने आपको example दिया अभी कम से कम तीन महीने के अंदर आपको traffic में income मिलना शुरू हो जाते हैं तो आप तो फिर बहुत जादा बड़ा पैसा बना सकते हैं मेरे साब से तो एक साल का एक समय है जो कि देना होता है जैसे कुछ लोग कहते हैं यूटूब पर मैं आ रहा हूं मैं कम से कम एक साल तो दूँगा आप एक website बनाइए ब्लॉकिंग करिया और उसमें एक साल का समय दीजिए और देखिए फिर उसमें क्या return मिलता है तो उसमें करने में कोई हर्श नहीं तो एक बात जैसे अभी आपने बोली तो ज्यादा तर लोग जो एक टाइम पर काफी स्तार थे काफी अच्छी व्यूज आते थे और काफी लोग जानते थे आज उनको कोई नहीं देख रहा है पिर काफी कम लोग देख रहे हैं तो एक थोड़ा साथ एड़ा साथ हो जाता का जो life cycle रहता है वो कुछ ऐसे रहता है top पे और फिर वो ऐसे भी आता है चाहे आप शारुक खान भी है तो एक समय के बाद आपकी पिच्चरें नहीं चलती है हलाकि आप top के star रहे हैं तो ऐसे में YouTube या Instagram पे जब आप जाते हैं तो आपका ये path रहेगा सेम रहेगा सब लोगों के लिए रहेगा चाहे वो time period सबका अलग हो सकता है लेकिन यहाँ पे मैं एक बात करना चाहूँगा वहाँ पे आप उनके platform पे content अपलोड कर रहे हैं तो कैसे rank होगा क्या कुछ है वो उनकी ओपर है आप अपने content में tags वागरा डाल सकते हैं इसे जा को views लाना दौनों में बहुत फरक है जैसे लोगों को YouTube इसलिए असान लगता है कि वो दूसरों को देख रहे है कि क्या content बना रहा है और कैसा perform कर रहा है वो सारे चीजे matrix देख जाती है ना बट ब्लॉग में कुछ tools हैं उनके हिसाब से हम बस देख सकते हैं उसके लिए जो rank कर रहा है उसके अंदर क्या फाइदा मिल रहा लोगों को उसके keyword की कितनी value है यह सब करने के लिए थोड़ा पढ़ना पड़ेगा तो लोग कई बार short route ले लेते हैं जो कि हमेशा साही नहीं रहता तो कुछ अगर tools आप बताने चाहेंगे useful tools blogging के लिए देखे मैं blogging के लिए एक बहुत ही सस्ता वाला tool बता देता हूं वैसे तो ahreff है जो कि बहुत ही महंगा tool है हर कोई उसको afford नहीं कर सकता 99 डॉलर का इति उसका per month का standard plan है लेकिन यहां पे एक सस्ता tool में बताता हूं जो कि Neil Patel है अफिलिये अबर सजिस्ट तो वो सिर्फ 10 डॉलर का उसका minimum subscription ह यहां फ्री में था मार मुनों ने पेड़ता दिया तो वो 10 डॉलर का उसका minimum subscription है उसके थुरू आप काफी information पता कर सकते हैं यहां उसका free version काम करता है आपको subscription नेने के बिजरूरत नहीं अभी उसका free version काम करता है तो वो आपको काफी कुछ idea दे देगा एक website के top content के बारे मे कैसे वो rank कर रहा है किस तरह से वो actually में किस keyword के लिए rank कर रहा है तो आप कुछ-कुछ वैसा लिख सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो नहीं तो आप खुद नया भी कुछ लिख सकते हैं तो उस tool के थुरू आपको काफी information